अक्सर हम गोभी बनाते समय उसके डंठल को फेंक देते हैं तो उसकी आज हम रेसिपी लेकर आए हैं। ये बनाने में और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करें। तो मैं हूँ Kiran और Kiran की रसोई में आपका स्वागत है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना। तो यहाँ पे ले लिया हमने गोभी ले लिया था और इस तरह से हमने डंठल को निकाल लिया और पतले पतले हमने काट लिया है इस तरह से। तो उसी डंठल की गोभी जो बची है उसको भी हमने काट लिया है और इसमें आलू वगैरह कुछ नहीं डालेंगे। तो हमने मसाला के लिए यहाँ पर टमाटर ले लिया है, प्याज ले लिया है और लहसुन और दो हरी मिर्च ले लिया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डंठल में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और गोभी में भी थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो अब हम इसमें पानी डाल लेंगे। तो इस तरह से हम पानी डाल देंगे इसमें और गोभी में भी डाल देते हैं और पाँच मिनट के लिए इसे रख देंगे ताकि जो कीड़े वगैरह होंगे और डस्ट वगैरह होंगे वो अच्छे से इसमें निकल जाएँगे नमक डालने से और गोभी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। तो इस तरह से देखिए मिलाते हुए इसे साइड में रख लिए हैं। तो यहाँ पे ले लिया है मिक्सी जार। अब इसमें प्याज हम बारीक काट लेते हैं, मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने प्याज काट लिया है, उसी तरह टमाटर को भी काट लेते हैं। तो इस तरह से मोटे मोटे काटेंगे। तो अब हम यहाँ पर ले लिए आठ से दस लहसुन, इसको भी डाल देते हैं। दो हरी मिर्च डाल देंगे, आप चाहे तो अदरक भी डाल सकते हैं। तो इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा पेस्ट जो है वो तैयार हो गया है। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो गया है इनको नमक डाले हुए। तो अब चलिए अच्छे से धोते हुए इसे अलग से प्लेट में निकाल लेते हैं। पहले भी हमने दो पानी से इसे पहले धो के निकाल लिया था। तो इस तरह से हम अलग से प्लेट में निकाल लेते हैं। तो उसी तरह हम गोभी को भी धो लेते हैं। तो अलग से इसको भी एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए।
देखिए हमने निकाल लिया है और साथ ही प्याज टमाटर का पेस्ट जो था उसको भी निकाल लिया। चलते गैस की तरफ। तो हमने गैस पे एक कढ़ाई रखा, गैस को ऑन कर देते हैं। थोड़ा सा कढ़ाई गर्म होने देते हैं। तो इसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है तो अब हम डंठल को डाल देते हैं गोभी के और साथ ही हम गोभी को डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह तल लेते हैं। तो इसे सॉफ्ट होने तक इस तरह से ढकते हुए एक बार ढक देते हैं। तो चलिए अब इसे हटा के देखते हैं। तो हमारी गोभी जो है अच्छी तरह भुन गई है और सॉफ्ट भी हो गई है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। तो इस तरह से हमें तलना इसे। तो इस तरह से हम सारा गोभी को निकाल लेंगे। तो हमारी गोभी निकल गई है। तो उसी कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल और डालेंगे। हमारा तेल जो है ये भी गर्म हो गया। तो आधा चम्मच हम इसमें मेथी दाना डालेंगे और दो हमने तेज़पत्ता लिया, इसको डाल देते हैं और मेथी जो है उसे चटकने देते हैं। तो यहाँ पे जो मेथी है वो चटक गई है। तो अब हम इस तो अब हम प्याज टमाटर जो पिसा हुआ है उसको डाल देंगे और अच्छी तरह इसे चला लेंगे। तो इस तरह से मिलाते हुए अब इसमें मसाला ऐड कर लेते हैं।
तो यहाँ पे ले लिया आधा चम्मच हल्दी पाउडर, इसको डाल देते हैं और आधा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे और आधा का छोटा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे और अच्छी तरह हम चला लेंगे और तब तक चलाएँगे मसाले को और अच्छी तरह भुनेंगे तब तक जब तक कि हमारे मसाले से तेल ना निकलने लगे। तो इस तरह से हम चलाते हुए एक बार ढक देते हैं ताकि हमारा मसाला है वो अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे देखिए एक बार ढक्कन हटा देते हैं तो हमारा जो मसाला है वो पक चुका है। तो इस तरह से चलाते हुए अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ कड़ी पत्ता। तो इस तरह से डालने से फ्लेवर बहुत अच्छी आती है। तो हमारा जो मसाला है वो पक गया है। तो अब हम इसमें गोभी जो तला था उसको डाल देंगे। तो गोभी और डंठल पहले ही अच्छे से पक गए हैं तो इस पर हम डाल के पाँच मिनट और पका लेते हैं। तो इसी तरह हर दो दो मिनट बाद इसे चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे।
तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर बना के खाएँ और गोभी के डंठल।
तो देखिए हमारी गोभी जो है वो रेडी हो गई है। को फेंके ना। और इस तरह से देखिए हमारी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल पक गई है। तो आप इसे चावल या रोटी के साथ खा सकते हैं। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी ले लिया, इसमें हम निकाल लेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो यहाँ पे देखिए हमने सब्ज़ी को निकाल लिया है। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।